आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है LIFT SKILL चैनल के hedging से रिलेटेड एक और एजुकेशनल वीडियो में। आज के इस वीडियो में option से रिलेटेड मेरा एक hedging का कॉम्बिनेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा। यहाँ बैंक निफ्टी का एग्जाम्पल लेके हम समझेंगे। यहाँ पर हमारा कुछ ना कुछ एक व्यू रहता है मार्केट के रिलेटेड। हम यहाँ बैंक निफ्टी का एग्जाम्पल लेके समझ रहे हैं, इसलिए हम यहाँ बैंक निफ्टी की बात करते हैं। और यहाँ जो chart आपको शो हो रहा है ये बैंक निफ्टी का डेली chart शो हो रहा है, यानी जो एक कैंडल है वो एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है। ये बैंक निफ्टी का डेली chart है। अब यहाँ पर इस chart को अगर हम देखते हैं तो हमको chart को देखने में क्या नज़र आ रहा है। chart को अगर हम सिंपल तरीके से देखें बिना किसी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन के, तो हमको ये दिख रहा है कि जो पहले बैंक निफ्टी का ये सपोर्ट हुआ करता था, सपोर्ट ब्रेक करके बैंक निफ्टी नीचे आ गई थी, उसके बाद ये सपोर्ट जो था वो अपने आप में एक रेजिस्टेंस लेवल बन गया था बैंक निफ्टी के लिए। अब यहाँ पर हम chart में देखते हैं कि भाई बैंक निफ्टी ने लास्ट वीक में इस रेजिस्टेंस लेवल को काफ़ी कंफर्टेबली पार कर दिया है और जो उसका अगला रेजिस्टेंस लेवल हमको नज़र आ रहा है वो काफ़ी ऊपर की तरफ नज़र आ रहा है। अगला रेजिस्टेंस लेवल 41,500 के लेवल के आसपास नज़र आ रहा है और जो अब इसके लिए सपोर्ट का काम करेगा वो 39,800 का लेवल इसके लिए यहाँ पर सपोर्ट का काम करेगा। और मार्केट का जो बैंक निफ्टी का ट्रेंड हमको ग्राफ में दिख रहा है कि भाई इसने रेजिस्टेंस को काफ़ी कंफर्टेबली ब्रेक करा, तो एक प्रोबेबिलिटी है कि बैंक निफ्टी का ट्रेंड अप रह सकता है, आने वाली एक्सपायरी तक ऊपर की तरफ जा सकता है। ये chart के हिसाब से एक प्रोबेबिलिटी है। अब यहाँ पर हमारे सामने एक संभावना है कि भाई बैंक निफ्टी आने वाले दिनों में ऊपर की तरफ जा सकता है। अब दूसरा कि भाई यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई बैंक निफ्टी जो है यहाँ पर मान लें 41,200 के आसपास एक्सपायर हो सकती है। 41,200 लेवल के आसपास यहाँ पर बैंक निफ्टी एक्सपायरी दे सकती है। तो अब यहाँ मुझे ट्रेंड मालूम है किस लेवल में यहाँ पर उसकी एक्सपायरी हो सकती है, वो मैंने एक प्रिडिक्ट करा। अब उससे रिलेटेड मैं कोई hedging का कॉम्बिनेशन क्रिएट करना चाहता हूँ मेरे यहाँ पर एक प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मैं क्या कॉम्बिनेशन क्रिएट कर सकता हूँ। अब यहाँ पर हम ऑप्स्ट्रॉ में चलते हैं और एक्चुअल नंबर के साथ चीज़ों को यहाँ समझते हैं। अब यहाँ बैंक निफ्टी का एग्जाम्पल लेके हम समझ रहे हैं, तो यहाँ बैंक निफ्टी कर लेते हैं, यहाँ पर option कर लेते हैं और नियरेस्ट एक्सपायरी जो है वो 6 अप्रैल की नियरेस्ट एक्सपायरी यहाँ पर है। अब 6 अप्रैल की एक्सपायरी है, optionchain हमने ओपन कर ली। अब हमारा प्रिडिक्शन है कि भाई इकतालीस हज़ार दो सौ के आसपास बैंक निफ्टी की एक्सपायरी हो सकती है, ये एक हमारा प्रिडिक्शन है। तो यहाँ पर हम क्या कॉम्बिनेशन क्रिएट कर सकते हैं जिसमें एक रिस्क मिनिमम हो और एक रिवॉर्ड यहाँ पर हमको काफ़ी अच्छा मिल सकता हो। मतलब हम एक मिनिमम रिस्क लेना चाहते हैं, बार बार यहाँ हमारा टाइम इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते। एक बार कॉम्बिनेशन क्रिएट करा, छोड़ दिया, उस बीच में जब भी मुझे या तो कैलकुलेटेड रिटर्न मिलेगा तब मैं एग्जिट हो जाऊंगा, नहीं तो जो भी एक नॉमिनल मेरी रिस्क है उस रिस्क को मुझे यहाँ बुक करना है। सिंपल मेरा लॉजिक है। अब यहाँ 41,200 का लेवल जो मैंने प्रिडिक्ट करा है, इस लेवल के आसपास एक्सपायरी हो सकती है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, उस लेवल पर यहाँ पर हम call बटरफ्लाई पोजीशन को क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पर नंबर से समझ लेते हैं हम, 41,200 स्ट्राइक प्राइस का call option 76 रुपीस के आसपास चल रहा है। यहाँ पर इसके हमने दो लॉट यहाँ सेल कर दिए, दो लॉट यहाँ पर 41,200 स्ट्राइक प्राइस के call option के सेल कर दिए। मुझे लग रहा था यहाँ पर एक्सपायरी होगी। अब लेकिन यहाँ पर अगर सिर्फ इसको सेल करके छोड़ दूंगा तो अनलिमिटेड रिस्क हो सकती है। अब इसको प्रोटेक्ट करने के लिए मैं क्या करता हूँ, 200 पॉइंट नीचे का call option मैं बाय करता हूँ। यहाँ पर एक लॉट उस call option के बाय करे और 200 पॉइंट ऊपर का जिस भी लेवल के मैंने शॉर्ट करे हैं उससे 200 पॉइंट ऊपर का यानी 41,400 स्ट्राइक प्राइस का एक लॉट यहाँ पर call option का मैंने बाय कर लिया। अब यहाँ मेरी पोजीशन में क्या हो गया, दो call option मैंने राइट करे हैं तो उसके सामने दो call option यहाँ पर मैंने बाय भी कर लिए हैं। अब यहाँ पर ये इस तरीके का हमने एक कॉम्बिनेशन क्रिएट करा। अब यहाँ अगर इस कॉम्बिनेशन में हम चीज़ों को चेक करें तो मैक्सिमम जो profit हमको नज़र आ रहा है वो नज़र आ रहा है 4000 से ऊपर, और जो मैक्सिमम रिस्क है हमारी वो सिर्फ 265 रुपीज़ की है। यानी मैक्सिमम रिस्क सिर्फ 265 रुपीज़ की, मैक्सिमम रिवार्ड हमको यहाँ पर काफ़ी अच्छा मिल सकता है।
और जो हमारे ब्रेक इवन पॉइंट हैं यहाँ पर, ठीक है, हमारा प्रिडिक्शन है 41,200 पे एक्सपायरी होगी पिन पॉइंट पे, तो मैक्सिमम हमको profit हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो एक रेंज निकल के आ रही है 41,000 के आसपास से 41,400 के आसपास तक, अगर इस रेंज के बीच में यहाँ पर एक्सपायरी होती है तो मैं profit में रहूँगा। अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग मुझे profit हो सकता है। मैक्सिमम profit four forty one thousand two hundred के लेवल पे होगा, यानी यहाँ ये एक 400 पॉइंट की रेंज है। इस 400 पॉइंट की रेंज के बीच में कहीं भी एक्सपायरी होती है तो मैं profit में रहूँगा। यहाँ एक माइनर रिस्क लेके लो टाइम इन्वेस्टमेंट, माने यानी एक बार हमने प्रेडिक्शन करा कि भाई मार्केट का ट्रेंड, बैंक निफ्टी का ट्रेंड अब दिख रहा है, उसने रेजिस्टेंस को ब्रेक करा है और वो ऊपर की तरफ जा सकता है। अगला रेजिस्टेंस लेवल जो भी नज़र आ रहा है उस रेजिस्टेंस के आसपास हम बटरफ्लाई की पोजीशन क्रिएट कर लें और एक माइनर रिस्क में यहाँ अगर हम गलत हो गए तो ठीक है 265 जाएंगे, लेकिन एक बार दो बार गलत हुए, तीसरी बार हम सही हो गए और वहाँ पर हमको काफ़ी अच्छा मिल गया, तो हमारा ये एक दो माइनर लॉस कोई मायने नहीं रखता। अब यहाँ ये एक 400 पॉइंट की हमको रेंज मिल रही है, इसके बीच में कहीं भी एक्सपायरी होती है तो हम यहाँ profit में रहेंगे। अब यहाँ सोचने में आता है कि भाई सिर्फ 4735 का profit है, लेकिन जो हमारा रिक्वायर्ड मार्जिन है वो भी 40,000 के आसपास है। अगर परसेंटेज में रिटर्न देखें तो मैक्सिमम 11% के आसपास रिटर्न हमारा जो मार्जिन ब्लॉक हुआ है उससे हमको मिल सकता है। 11% काफ़ी ज़्यादा होता है। अब यहाँ हमको 11 चाहिए ऐसा नहीं है, हमको 2%, 3%, 4% तक भी मिल गया, हमारा काम हो गया एक वीक का। हम हमारी पोजीशन में से कभी भी एग्जिट कर सकते हैं जब भी जो भी हमारा टारगेट हो, जो भी हम एक कैलकुलेटेड रिटर्न एक्सपेक्ट करते हो यहाँ से। अब यहाँ पर इस तरीके से हम कॉम्बिनेशन बटरफ्लाई का क्रिएट कर सकते हैं। अगर हमको लगता है ऊपर किसी लेवल जो हमारा प्रिडिक्शन है उस लेवल के आसपास एक्सपायरी हो सकती है तो ऊपर के लेवल पर हम call बटरफ्लाई पोजीशन को क्रिएट कर सकते हैं। और अगर यहाँ पर डाउन ट्रेंड में है बैंक निफ्टी और नीचे कहीं हमको जो भी सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है उस सपोर्ट लेवल के आसपास हम put बटरफ्लाई पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ इससे क्या होगा, एक माइनर रिस्क लेके एक हम काफ़ी बड़े रिवार्ड के लिए जाते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट कि हमारा टाइम इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पर कम और अननेसेसरी intraday का हमको प्रेशर भी नहीं झेलना पड़ता।
तो यहाँ जैसे मैं कहता हूँ, hedging करने के काफ़ी अलग-अलग तरीके होते हैं। ये hedging कोई अपने आप में रॉकेट साइंस नहीं होता, ये प्योर एक कॉम्बिनेशन होता है और उस कॉम्बिनेशन में कैलकुलेशन ही सब कुछ होता है। तो hedging का जितना ज़्यादा से ज़्यादा हमको नॉलेज हो इस मार्केट में, हम उतना ही without any psychological pressure work कर सकते हैं। अब यहाँ पर इस चैनल पे hedging से रिलेटेड मैंने काफ़ी सारे कंटेंट अपलोड कर रखे हैं और कुछ hedging से रिलेटेड पेड कंटेंट भी क्रिएट करे हैं, जिसकी डिटेल जानकारी अगर आप लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो भी ब्रोकर्स की लिंक है, अगर आप उस लिंक से डीमैट trading अकाउंट ओपन करवाते हैं तो किसी भी Paid Video Course लेने पे आपको 50% का डिस्काउंट मिलता है। तो यहाँ पर आज के वीडियो में एक लो रिस्क लेके हम एक ट्रेंड प्रिडिक्ट करके, लेवल प्रिडिक्ट करके क्या कॉम्बिनेशन hedging का क्रिएट कर सकते हैं वो मैंने आपके साथ शेयर करा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आपका hedging से रिलेटेड कंटेंट सीखने में इंटरेस्ट है तो आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आने वाले दिनों में hedging से रिलेटेड काफ़ी अच्छे कंटेंट यहाँ मैं अपलोड करने वाला हूँ।